नमस्कार मसार्दा पांडे आसान जिन्दगी किस एपिसोड में आपको स्वागत करती हूँ आज मैं आपको मूंग की बड़ी बनाके दिखाऊंगी तो मूंग की बड़ी जो मैं आपको दिखाऊंगी बनाके वो मूंग की बड़ी बहुत ही चटपटी है और जैसे मूंग की साधी बड़ी बनती है वैसी बड़ी नहीं है आप इस बड़ी को खाएंगे तो आप तारीफ करेंगे आपको लगेगा इस बड़ी को आप पहली बार खा रहे हैं जैसे हम दाल चावल बनाए सबजी बनाए तो कोई कूरमुराद चीजे से पापड़ है कुछ है तो खाना चा कि इसको हम साथ से आठ घंटा तक भिगो दिये हैं अब इसको हम धो लेंगे इसका पानी इसमें हम छान देंगे यह पिर इसको हम इसमें डाल देंगे और बाकी भी इसी तरह से पानी को छान के और दूसरे साफ पानी में हम धो लेंगे अब इसको थोड़ा सा हांस से ऐसे हम चावल बनाने के लिए धोते हैं वैसे धो लेंगे कुछ इसमें जो इसका पाउडर रहता है निकल जाएगा यह अब फिर हम इसको इसका पानी पहले उपर वाला भाग निकाल देंगे आईसे जो कि कचड़ा होता है उसको हम निकाल देंगे फिर इसको बचे हुए को इस तरह से तोड़ा छान देंगे यह इचन गया फिर हम इसको आपज डाल देंगे इसमें कि मैं आपको बताई थी कि एक किलो यह मूंग डाल है तो फूल के दो किलो हो जाता है अब इसको मिक्सी में पीस लेंगे तो एक बार हम मिक्सी को बंद करके इसको चला देंगे अच्छी तरीके से क्योंकि किनारे किनारे में डाल रहता है जो कि पीसी नहीं रहते है फिर दुबारा हम इसको पीसेंगे तो आप देखेंगे यह अच्छा पीस किया है थोड़ा सा दरदरा होना चाहिए तो इसी तरह से दो किलो जो डाल है हम पूरा पीस लेंगे तो यह देखेंगे यह पीस गया है यह दाल तो इसको हम वैसे फेंटेंग जैसे बड़ी फेंटते हैं इसको यानि कि जो उड़त की बड़ी होती हो इसको हम 10 से 12 घंटे तक पीस के रख देते हैं नरम होने के लिए पर यह मुंकी मुगवड़ी क्यों हम तुरंत ही पीस के तक ठील भीस एंगी जब तक की पादी में ढौने तो ऊपर ना जाए तब तक इसको भी नागता है जादा चंटा ज्यादा नहीं लगता आइसे आप इसको फीटने वाले मसीन से भी फीट सकते हैं या जैसे हम मिक्सी में पीछते हैं तो जीग जादा हम घुमा दे तब भी होड जाता है पर यह दाल जादा महीन हो जाएगी इसलिम मिक्सी के हों जादा नहीं भुमा सकते पहले की मतायें हर काम जो है शिलवटा से हाथ पहले के की अंए ही करती थी, पहले सब सुविधाय नहीं थी फेटने का, या मिक्सियों गर 드, सब काम हाथ से होता था, तो जब बड़ी उगरब बनना होता था तो जो मातायं बनाने वाली थी उनको जल्दी से हर काम से फूर्सत होके इसी मिच्छत में जाके आंगन में जहां भी जिसको बनाना रहता था सब मिलके बनाते थे तो यह देखिए मैं आपको बताई थी कि 10 से 15 मिनट लगेगा लेकिन यह जो उड़ाद की बड़ी होती है उसमें 10 से 15 मिनट लगता है मुंगा उड़ी में कम ही लगता है यह अभी हमको पांच मिनट भी नहीं हुआ हम देखते हैं यह पानी में उपर आ जाएगा तो फ्यंट यह फेट चुका है अब हम इसको नहीं फेटेंगे तो मुंगोडी में जो जो सामगदी डालूंगी मैं आपको दिखा रहे हूं यह फूल गोभी है यह फूल गोभी आधा किलो है यह हरी मिर्च है कभी भी ऐसे मैं आपको बताती हूं अचारों में तो आप हरी मिर्च नही डालना चाहिए इससे स्वात बढ़ता है और यहीं नियम है कि बड़ी में हरी मिर्ची पड़ती है कई कई जगा मुगवडी बिल्कुल साधा बनाते हैं आप ऐसा भी बना सकती है यह मसाले दार्याने सिंपल वेसिक मसाले डाल रहे हैं जो कि ठंड में जरूरी है यह मिर्ची करोगे आसान जिंदगी में बड़ी बनाना बताई हूं उड़त का उसमें भी मैं जाइफल होता है जैसे सुपारी होती है मीडियम साइज की वैसे जाइफल होता है जो की ठंड में काफी फायदे मंद होता है इसको बच्चों को भी घिस की पिलाते हैं ठंड में इसका प्रण्ड से बचाने के लिए आप इसको जरूर डालें फिर मैं आपको दिखाऊंगी यह जीरा का मैं पाउडर नहीं बनाए हूँ ना तो इसको पीशूंगी इसको मैं भीगा दी हूँ यह इसका पानी अलव हो गया इसको पीशूंगे नहीं यह खड़ा जीरा हम उंगाओरी में डाल देंगे क्योंकि इसको हम इसले भीगोए हैं कि यह इदम नरम हो गया है यह देखिया आप आप इसे मसल दोगे तब भी यह दो दो दाने हो जाएंगे इसको हम जब बड़ी में डालेंगे तो जो इसका भीगा हुआ भाग है पूरा बड़ी में भिन जाएगा हम खड़ा जीरा भी डालते हैं लेकि उतना वह अच्छा ने रहता आप जीरा को यह जीरा 50 से 75 गराम है इसको भी गोलिये हैं इसको देखो यह ऐसे इस तरीके से बारीक हम इसको काट लेंगे यह ऐसे और इसको हम अलग कर देंगे और चाहे आप तो इसको रेत के भी डाल सकते हैं आलग कर सकते हैं तो इसी तरीके से हम आपको आसां तरीके से मॉंगोडी बनाना बता रहे हैं देखिए गोभी ये कट गई है और आपको मै एक तरीका और दिखा दे रहे हूं कि देखिए जैसे किये गॉभी है ये रेत्नी वाली मुटी रितनी तो आप गोवी को यू ऐसे करके भी देखिए यह आप इस टाइब का करके भी मुगवडी में डाल सकते हैं तो यह आपको जो मैं मिर्ची काट की दिखा रहे हुँ बाकी मैं उस बड़ी में पीश के डाली थी तो इसमें हम काट के डाल रहे हैं जब हम काट के डालते हैं तो पूरे में नहीं भीनेगा यह अलग अलग रहेगा आप चाहेंगे तो इसको अलग कर सकते हैं और यह देखिए अद्रक को भी हम रेत लिए हैं अब हम सभी मसाले मिला के आपको बड़ी बना के दिखा रहे हैं यह जीरा है यह भीगा हुआ इसको हम डाल देते हैं यह हरी मिल्च है इसको डाल दिए अधरक है अधरक भी डाल दिए और यह गोवी है यह गोवी डाल दिए और यह है दो जाइफल का पाउडर जिसमें हम एक ही डालेंगे जैसे हम बताते हैं कि मसाला बच जाता है तो हम उसको फिर और काम में ले लेते हैं यह बहुत ही सुगंधित है यह डाल दिए जाइफल पाउडर यह हींग है तो हींग एक दिखिए इसमें धकन भरके हम डाल रहे हैं इसमें और दो धकन डाल रहे हैं दो किलो है ठंड में हींग बहुत ही फायदे मंद होता है तो हींग डाल दिए अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे क्योंकि हम इसको पहले फेट चुके हैं तो ज्यादा हमको फेटने के जरूरत नहीं है सिर्फिस को मिक्स करेंगे और फिर हम इसको तेज धूप में मुंगवडी सूखने के लिए रखते हैं लेकिन हम जब मुंगवडी खोटते हैं तो या तख़त है चार पाई है तो उसको धूप में से नहीं करते कि सीर में धूप लगता है पहले खोट लेते हैं फिर हम तखत या चारपाई को धूप में रख देते हैं हम इसमें नमक नहीं डालेगी क्योंकि यह नमक डालने से यह पतला हो जाएगा गिला हो जाएगा नमक हम उपर से जब खाने लगते हैं तब डालते हैं यह देखिए देशी स्टाइल यानि मुगवडी को खोट लेंगे आप चाहें तो बड़ी की हिसाब से भी जैसे चाहें वैसा बना सकते हैं मुगवडी का पूरा पीठी में मसाला होगा डालकर तयार कर ले हूं आपको मुगवडी बनाना बता रही हूं और आप इसको बनाए यूपी इस्टाइल मूम की यह देखिए किम्कि वो जो उरत की बड़ी होती हो कुछ वो लिसलिसा होता लेकिन यह दरदरा होता है तो आप इसको जैसे भी चाहें बना सकते हैं सूपने पर छोटा हो जाएगा यह आप इसे हम इसको पूरी बड़ी को बना लेंगे इसी तरीके से हम सारी बड़ी को बना लेंगे तो यह बड़ी मैं बना लें हूँ मूंगोरी मूंकी तो इसको हम अभी धूप में कर देंगे और इसको हम कम से कम 5-7 दिन तक अच्छी तरह से सुखा लेंगे और अगर आप इसको डिब्बे में भरकर रखना चाहती तो थोड़ा और धूप दिखा दें क्योंकि यह ठंड का समय है तो थोड़ा धूप ज़्यादा दिखा रहेगा तो मूंगोरी खराब नहीं होगी तो ये बडी कई हमारी बहने जो बच्चे हैं उपोस्ते हैं ठीक है आपने बडी बना कि दिखाया है यानि जो मैं पिछले सार दाली 6 फीजोट बोल रहे थे लेकिन यह होता ज्या है इसका क्या करते है पूस्ते थे तुमें उनकों पताती ही थी साय गी में उनकों इस बड़ी को, जो मुंगवडी होती है, इसको सब्जी में ही पका के खाते हैं, जैसे आलू की सब्जियां है, गर्मिन कोई सब्जी नहीं है, तो आथ इसको भून के, और आलू की सब्जी के साथ इसको बना सकते हैं, क्योंकि इसको आप जैसे इसे ही भून के खाएंगे, त तो इस डिब्बे में ऐसे इसको भर देंगे, तो इस खराब होता नहीं है, अच्छे तरह से आपको खाड़ी इसको रखें, गोवी डाल के हम बनाएं इसको, और आलू की सब्जी में आप इसको डाल के बनाएं, बहुत ही स्वादिश्ट सब्जी बनती है, यह एक लो का डिब्बा है, यह भर गया है, और इसको हम बंद कर देंगे, यह इसमें हवा नहीं लगएगा, बीच बीच में आप जैसे बरसात वोगरा है, तो काग बार धूब दिखा दें, हम आपको मुंगोडी दिखाएं हैं मुंग की, और इसी तरह के वीडियो आगे भी हम आपको देंगे, आप हमारे साथ बने रहे हैं, देखते रहे हैं आसान दिन लगी, तब तक के लिए नमस्कार